ताज़ा तरीन खबरों के लिए Prime News24 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ।
नमस्कार, मैं हूँ कृतिका। Prime News24 में आपका स्वागत है। भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में तेजी से बढ़ोतरी हुई है। भारत में कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों का आंकड़ा 5,734 पहुंच गया है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश में 540 नए मामले दर्ज हुए हैं। वहीं इस दौरान 17 लोगों की मौत हुई। वहीं इस जानलेवा वायरस से अब तक एक सौ छियासठ लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले तीन महीने में विश्व भर में फैले कोरोना महामारी से निपटने के लिए हर देश लॉकडाउन का तरीका ही अपना रहा है। भारत सरकार की तरफ से भी कोरोना वायरस के चलते हुए कई राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पूरी तरह से लॉकडाउन किया जा चुका है। मोदी सरकार कंप्लीट लॉकडाउन इसलिए कर रही है कि कोरोना संक्रमण को तीसरे चरण में जाने से रोक दिया जाए। अगर इस लॉकडाउन के जरिए सरकार संक्रमण के चेन ऑफ ट्रांसमिशन को रोकने में कामयाब होती है तो हो सकता है लॉकडाउन ज्यादा दिन तक ना चले, लेकिन अगर ये बीमारी तीसरे चरण में पहुंच गई तो लॉकडाउन महीनों तक चल सकता है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार दुनिया भर में डेढ़ अरब लोग बेरोजगार हो जाएंगे, जो कि एक बड़ी चिंता की बात है। भारत इस समय विश्व की छठी सबसे बड़ी उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, लेकिन अगर ये लॉकडाउन लंबा चला, जिसके आसार नजर आ रहे हैं, तो लॉकडाउन खुलने के साथ ही करोड़ों लोग फिर से गरीबी रेखा के नीचे चले जाएंगे। गरीब किसानों और मजदूरों की जेब में पैसे नहीं होंगे। मध्यम वर्ग के लाखों लोगों की या तो नौकरियां जा चुकी होंगी या उनके वेतन कम हो चुके होंगे। ये दृश्य चौंकाने वाला है। अगर कुछ विशेषज्ञों की माने तो भारत में पिछले 30 वर्ष में जो आर्थिक कामयाबी हासिल की है उससे काफी पिछड़ जाएगा। भारत में कोरोना वायरस के फैलने से पहले ही अर्थव्यवस्था पटरी पर नहीं थी, जिसको अब वापस पटरी पर आने में कई वर्ष लगेंगे। प्रधानमंत्री पहले ही इसकी छीना जाहिर कर चुके हैं कि यदि लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन नहीं हुआ तो भारत 24 वर्ष पीछे चला जाएगा। Prime News24 के लिए अमरीश प्रजापति की रिपोर्ट।